सभी दिल्ली वासियों को मेरा नमस्कार पिछले एक साल से जब से कोरोना शुरू हुआ है मैं समय समय पे आपके बीच में आके सभी तत्यों को परिस्थितियों को इमानदारी के साथ आपके सामने रखता रहा हूं आपसे चर्चा करता रहा हूं एक चीज हम लोगों ने हमेशा गांठ बांध के रखे आपको कभी गलत अख्या नहीं दिये आपसे कभी जूट नहीं बोला जो था आपके सामने रख दिया अगर स्थिति अच्छी थी तो भी आपको बताया स्थिति खराब थी तो भी आपको हम नहीं मानदारी से बताया क्योंकि हम पहले दिन से समझ गए थे कि ये इतनी बड़ी आपदा है कि आपके साथ के बिना जनता के साथ के बिना अकेले इस आपदा से सरकार सामना नहीं कर सकते जनता का सहयोग और जनता की सहभागिता इस पूरे संघर्ष में बेहत जरूरी है और जब तक जनता को सच नहीं बताया जाएगा सारे तथे जनता के सामने नहीं रखे जाएंगे तब तक जनता की भागिदारी सुनिश्चित करना असंबर था इसलिए हमने हर चीज आपके सामने रखी हमने टेस्ट नहीं कम होने दिये आज दिल्ली के अंदर सबसे ज़्यादा टेस्ट हो रहे हैं मैं तो ये कहूंगा कि अगर प्रती दस लाख की पॉपुलेशन पे देखा जाए तो शायद पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा टेस्ट दिल्ली में हो रहा है मैंने देखा कि कई जगों पे उन्होंने टेस्ट कम कर दिये टेस्ट कम कर दिये तो केस कमाने लग गए इस तरह से तथ्यों के साथ कई जगे हेर फेर करने की कोशिश की गई हमने ऐसा नहीं किया हमने टेस्ट कम नहीं किये उल्टे कम करने के वज़े हमने दिल्ली में टेस्ट कई गुने बढ़ा दिये आज लगबग एक लाख टेस्ट दिल्ली में डेली हो रहे है हमने मौत के आंकड़े आपसे नहीं छुपाए जितनी मौतें होती थी, हमने सब आपके सामने रखी, इमानदारी से रखी, अगर ज्यादा हो रही थी तो ज्यादा बताई, कम हो रही थी तो कम बताई, कितने बेड्स हैं, कितने आईस्यू बेड्स हैं, क्या परिस्थितियां हैं, हर चीज आपके सामने इमानदारी के साथ और इसी वज़े से जब भी हमने कड़े निर्ने लिये हमें आपका पूरा सहयोग मिला दिल्ली की जनता का पूरा सहयोग मिला मैं हमेशा कहता हूँ कि हमारी दिल्ली एक परिवार है दिल्ली के दो करोड लोग एक परिवार है और जब परिवार में कोई आपदा आती है तो सारे परिवार के लोग मिलके उसका सामना करते हैं अब भी हम सभी मिलके इसका सामना करेंगे पहले भी जीत हुई थी अब भी जीत होगी आज दिल्ली में क्या परिस्थिती है पिछले 24 घंटे में दिल्ली में लगबग साड़े 23,000 केस आए थे उसके पिछले 24 घंटे में लगबग 25,000 केस आय थे तो पिछले 3-4 दिन से रोज हम देख रहे हैं लगबग 25,000 के करीब केस आ रहे है पॉजिटिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है संक्रमंदर बहुत ज़्यादा बढ़ गई है दिल्ली के अंदर अस्पतालों में उपलब्ध बेड्स की भारी कमी हो रही है देली 25-25 हजार अगर पेशेंट्स आएंगे तो कोई भी विवस्था चर्मरा सकती है दिल्ली के अंदर बेड्स की भारी कमी हो रही है ICO बेड्स दिल्ली में लगबख खतम हो गए है आज सुबह मैं एब पे देख रहा था सौ से भी कम ICO बेड्स दिल्ली में बचे है oxygen की भारी कमी हो रही है कल हमने Central Government को भी लिखाया, उनसे बात्चीत चल रही है परसो रात को एक हादसा होते होते बचा एक Private Hospital ने हमें बताया कि परसो रात को तीन बजे के करीब उनके अस्पताल की Oxygen लगबक खतम हो गई वो बोले जी हम तो बहुत बुरी तरह से डर गए बहुत बड़ा हादसा हो सकता था इधर उधर हाथ पर मारके किसी तरह से उन्होंने कहीं से Oxygen का इंतिजाम किया दवाईयों की कमी हो रही है Remdesivir दवाई की खासकर काफी कमी हो रही है ये सारे तथे मैंने आपको डराने के लिए नहीं बताये ये सारी परिस्थिती है और इन परिस्थितियों में हमें अब अगला कदम क्या उठाना है इस पे चर्चा करने के लिए मैंने आपको ये परिस्थिती बताई है तो दिल्ली के अंदर करोना की परिस्थिती काफी गंभीर है अभी तक हमने दिल्ली के अंदर हेल्थ सिस्टम को बड़े अच्छे तरीके से मैनेज किया दिल्ली में चौथी वेव आई है पहली वेव पिछले साल जून में आई थी जिसमें साड़े चार हजार के करीब केस आई थे दूसरी वेव आई फिर सितंबर में फिर तीसरी वेव आई जिसमें साड़े आठ हजार के करीब केस आई थे दुनिया के कई शहर ऐसे हैं बड़े बड़े देशों के विकसित देशों के शहर जहां छे हजार केस आई तो उनका पूरा हेल्थ सिस्टम चर्मरा आ गया कोलाप्स कर गया दिल्ली में साड़े आठ हजार केस आई पिछली बार तीसरी वेव में तब भी हमारा सिस्टम कोलाप्स नहीं किया उल्टे हमने और ज्यादा अपनी तैयारियां शुरू कर दी आज पच्चिस हजार केस आएं अब दिल्ली का हेल्थ सिस्टम अपनी सीमा तक पहुंच गया है हमारा हेल्थ सिस्टम अब बहुत ज़्यादा तनाव में है मैं यह नहीं कहूंगा कि हमारा हेल्थ सिस्टम अभी कोलाप्स किया है लेकिन आज हमारा health system बहुत जादा तनाव में है किसी भी health system के अपनी सीमाई होती है अंगिनत patients तो कोई भी system नहीं ले सकता ना किसी भी system के अपनी सीमाई है पिछले पांच साल में आपकी सरकार ने दिल्ली में बढ़ बहुत बढ़े स्तर पे स्वास्त के ख्षित्र में काम किया है खूब नए हॉस्पिटल खोले है महला क्लिनिक पॉली क्लिनिक बनाए है बहुत बड़े स्थर के उपर स्वास्त के ख्षित्र में काम हुआ है यही कारने कि आज 25,000 केस के उपर भी दिल्ली का सिस्टम चल रहा है लेकिन अब इसके बाद अगर तुरंत कुछ कठोर कदम नहीं उठाए गए तो यह सिस्टम कलाप्स कर सकता है और अगर हेल्थ सिस्टम कलाप्स कर गया तो मुझे डर है कहीं बहुत बड़ी तरासदी नहों जाए जैसे हमेंने बताया कि कल एक अस्पताल में अक्सिजन बिल्कुल खतम हो गई थी और बहुत बड़ी तरासदी होते होते बची मैंने वीडियोज देखे हैं तस्वीरे देखे हैं आपने भी देखे होंगे सोशल मीडिया पे दुनिया के कई शहर ऐसे हैं जहां कॉरिडॉर में पेशेंस पड़े हुए हैं सडकों के उपर लोग दम तोड़ रहे हैं अभी तक हमने दिल्ली को उस किसम की तरासदी से बचाया है वैसा नहीं होने लिया आज सुबह ग्यारा बजे मेरी और एल जी साब की मीटिंग हुई और इन सारे पहलूँ के उपर सारी परिस्थिती के उपर काफे विस्तार से बाचित हुई और उस बाचित के बाद हमें ये लगा कि दिल्ली का हेल्थ सिस्टम बड़ी मात्रा में और अधिक पेशेंट्स अब लेने में असमर्थ है अगर हमने अभी लॉकडाउन नहीं लगाया तो कहीं ऐसा नहों की बड़ी त्रासदी हो जाए हम किसी भी हालत में दिल्ली को उस परिस्थिती में नहीं ले जाना चाहते जहां कॉरिडोर के अंदर पेशेंट्स पढ़े हैं सडकों पे लोग दम तोड़ रहे हैं आज सभी परिस्थितियों का जाय जा लेने के बाद आपकी सरकार को ये लगता है कि दिल्ली में कुछ दिन के लिए लॉकडाउन लगाना ज़रूरी है तो आज रात को दस बजे से अगले सोमवार को सुबह पाँच बजे तक छे दिन के लिए दिल्ली में लॉकडाउन लगाया जा रहा है इस दौरान जाहिर है कि जो जो एसेंशल सर्विसेज हैं वो जारी रहेंगी खाने पीने की, मेडिकल विवस्थाओं की वो जारी रहेंगी ये शादियों का सीजन है, लोगों के बड़े मुश्किल से रिष्टे बनते हैं हम उनके रिष्टे तोड़ना नहीं चाहते तो लोगों की शादियां संपन हो, लेकिन केवल पचास लोगों के गैदरिंग के साथ संपन हो उसके लिए लग से पास दिये जाएंगे इसके बारे में अभी थोड़ी देर में डीटेल डॉर्डर जारी हो जाएगा कि कौन कौन सी चीजे जारी रहेंगी और कौन सी चीजों पर पाबंदी रहेंगी मैंने और LG साहब के हम दोनों ने निरने तब लिया है जब हमारे पास कोई उपाए नहीं बचा था हमारे लिए निरने लेना असान नहीं था क्योंकि मैं समझ सकता हूँ कि लॉक्डाउन के दौरान किस तरह से लोगों के रोजगार खतम हो जाते हैं लोगों की कमाई खतम हो जाती है और खास कर सबसे गरीब तब के लिए तो यह बेहद मुश्किल होता है जो दिहारी करके रोज कमाते हैं उनके लिए तो बेहद मुश्किल हो जाता है पिछली बार जब देश में लॉकडाउन लगा था हमने देखा कि किस तरह बड़ी संख्या में प्रवासी मजदूर अपने गाउं जाने लगे थे उनसे मैं खास तोर से हाथ जोड़ के अपील करना चाहता हूं ये छोटा सा लॉ छोड़ के मत जाईएगा आपके आने जाने में इतना समय खराब हो जाएगा इतना पैसा खराब हो जाएगा इतनी उर्जा खराब होती है दिल्ली में रहिए मुझे उम्मीद है कि ये छोटा लॉकडाउन हो और छोटा ही रहेगा मुझे पूरी उम्मीद है कि शायद बढ आता हूं सरकार आपका पूरा ख्याल रखेगी मैं हूना मुझ पर भरोसा रखिए मेरी दिल्ली के सभी नागरिकों से अपील है कि ये निरने हमने बहुत मुश्किल से लिया है आप सब लोग जानते हैं कि मैं लॉकडाउन के सक्त खिलाफ रहा हूं हमेशा से मैंने लॉकडा कि शहर या राज्य की स्वास्त विवस्था अपनी सीमा तक पहुँच जाए तो लॉकडाउन लगाना जरूरी हो जाता है ताकि पेशेंट्स का नंबर कम हो जाए ताकि हेल्थ सिस्टम को और दुरुस्त किया जा सके ये जो छे दिन का लॉकडाउन हम लगा रहे हैं ये ज कर रही है उसके लिए हम केंदर सरकार के शुक्र गुजार हैं उनसे ऑक्सीजन की विवस्था करेंगे दवाईयों की विवस्था करेंगे इस लॉकडाउन के समय को हम इन सब चीजों के लिए इस्तिमाल करेंगे मेरी अप सब लोगों से गुजारिश है कि लॉकडाउन का तरह से पालन करें, घर से बाहर इस दौरान ना निकलें, पहले भी हमने कई कठिन निरने लिए और आपने मेरा पूरा साथ दिया, मुझे पूरी उम्मीर है, आज भी आप मेरा साथ देंगे, हम मिलके इसका मुकाबला करेंगे और जरूर जीतेंगे, नमश्कार.